नमस्कार दोस्तों आपका अपने यूट्यूब चनल फ्रिच्छा सरकल में सौगत है इसके पहले के क्लास में हमने हिस्ट्री का इंट्रो वीडियो करवाय था जिसमें आप लोगों कुछ बेसिक जानकारी दी थी जैसे कि भारती अतित का अधन कितने भागों में डिवाइड किया गया है और इसका जना किसे कहा जाता है बताया था थी का आधि अतिहास्य कल के इंतरकत पाशाड काल अध़ है करने के लिए पत्तरों के लिए अपियूग करता था पत्तरौं का अपनी आसकताओं की पूर्ति करने के लिए किसका प्योग करता था पत्थरों का जैसे कि वो रहता था तो घर भी बनाता था तो पत्थरों के जोपड़ी बना के रहता था और जो है सिकाल करने के लिए पत्थरों के उजार का प्रियोग करता था इसलिए सिकाल को पाशार काल कहा जाता है तो समझ में आगे आगे आप लोगों को कि पाशार काल माना जाता है कि प्राग्याहतिस काल का जनक किसे कहा जाता है क्यूंकि इन्हों सरफ प्रफम सर 1842 में करनाटक के रायचूर जिले से कहां से तो करनाटक के रायचूर जिले से पत्थर के बने तीर के फलक और छुरा की खोज की थी इसलिए इन्हें प्राग्य इतिहासी काल का जनक कहा जाता है ठीक है बच्चों कि अभ्य पाइब 45 का वरगी करड़ किस ने किया कैसे किया क्यूं किया गया हुए नियुक्ता प्राइम रोज के प करद कुछ करने के बाद कई इस्थानों पर भी कई प्रकार के पाइब प्रकार प्रात होने सुरू हो गया थे से देड़ documentation पर चाहरे स्थान पर बहुत ज्यादा मात्रायों में उपकरण पराथ हुए थे पाशाड़काल के जैसे सन 1853 में मध्य परदेश के नर्सिंगपूर में नर्मदा नदी की किनारे बहुत ज्यादा संख्या में उपकरण पराथ हुए थे अब तक कई स्थानों से पाशाड़ उपकरण पराथ हो चुके थे और 1853 पर बहुत सारे कई स्थानों से काफी ज्यादा मात्रा में पाशाड़ उपकरण पराथ हो चुके थे सान 1863 में दॉर नकावरहं नामक इसथान से पत्थर की कुल्हारी हैंडेक्स पराप्त के थी थे बुट्वॉ बैग्यानिक थे एक राब़यॉस तो इन्हों ने पत्थर की स्थान किया के था किसकी पत्थर की ही खोजी की थी भू बैग्यानिक मेंस होता है जो भूमी का अध्यन करते हैं भूमी का अध्यन जो करते हैं उन्हें क्या कहते हैं भू बैग्यानिक कहा जाता है ठीक है इन्होंने हेंड़क्स की खोज की थी राबर्स ब्रूस फूर्ट ने सोचा क्यों ना कि इन सभी पाशाड उपकरणों को काल के नुसार बाटा जाए तो इन्होंने पाशाड काल को दो भागों बाट दिया जो राबर्स ब्रूस फूर्ट थे इन्होंने सोचा कि इतने सारे उपकरण प्राप्त हो रहे हैं ना तो ह क्यों ना इनको बाट दे कर दें इनको भागों में ताकि क्या हो객ंदूऊ पढ़ना आसान हो जला युद्ध पाशारकल को फाशारकल कुछ district माना जाता है इनको बहारतीय पाशारकल को वास्तविक इनक माना जाता है कि भारतिय पाशारकाल का वास्तबग्जनक किसे माना जाता है तो राबर्स बुरूस फूट को भारतिय पाशारकाल का वास्तबग्जनक माना जाता है ठीक है इसलिए इन्हों ने कहा कि जो पाशार काल है उसको दो भागों में डिवाइड करके पहणिना सही नहीं है जो राबर्स बूस फूर्ट थे इन्होंने यूरोपियन पाशारकाल की आधार पर दो भागों में डिवाइड कर दिया था किन्तों जब यह आये प्रोफेसर सुबार आओ तो इन्होंने कहा नहीं दो भागों में डिवाइड करके पढ़ना उचितन नहीं है इसलिए इन्होंने एक समयलन था उसमें प्रस्ताव रखा आई देखते हैं 1960 में इन्होंने भारतिय पाशारकाल को तीन भागों में बाढ़ कर पढ़ा जाना चाहिए वाला प्रस्ताव दिल्ली में आई जो ते बिस्व पुरा तात्विक समयलन में रखा और वहां उनका प्र अत्विक समयलन में प्रस्ताव की तो डानेन परपाशारकालिस के तकी बिनिल्ली होग 532 ,, पुरा पाशारकाल के खाल और पाशारकाल क्या है तो प्रात अध्य बहुत सारे सब्सक्राट प्राप्त हुए है है बहुत बड़े बढ़े है तो उनके अधार पर पाशाबकाल को तीन भागों में डिवाइट कर जिया नेम पुरा पाशाबकाल , नेम पुरा पाशाबकाल मध्य begun पुरा पाशाबकाल xee किसी कितार में कोई समय लिखा है तो किसी कितार में कोई समय लिखा है…। पूरा पाशारकाल के मानो जीवन का साथ이스 भारत में कहीं नहीं मिला है…… कि पूरा खाल्य का दone कि ये गए तो मानों का साट के भारत में नहीं मिला था। फिराप्त प्रौव प्रतम मानों का सच पता चला था इए अप्रीका से ही प्राप्त हुआ था ठीक है अब है निम्नपूरा पाशारकाल क्या है निम्नपूरा पाशारकाल इस काल को उपकरोडों के प्रियोग की आधार पर किसकी आधार पर तो जो उपकरोडों हम लोग प्रियोग करते थे है ना उसकी आधार पर इसको कोर संसकृति क का नाम दिया गया जो निमनपुरा पाशारकाल था इसको उपकरोडों के प्रियोग के आधार पर कोर संसकृति का नाम दिया गया था क्यों कि इस काल में जो मनुसी था मानु था गोल पत्थर इसको पेबुल बोलते हैं क्या बोलते हैं पेबुल गोल पत्थर का कोरभा का प् जो काट जाइट पत्थर था यह बहुत मजबूत पत्थर होता था और इस समय कमानों इसी पत्थर का प्रियोग करता था पत्थर के कोर भाग का प्रियोग करके यहां बहुत सारे उपकरड बनाते थे पत्थर के कोर का प्रियोग करके जैसे चापर चापिंग विदारडी हैं पत्थर की खुल हाड़ी और चापर होता है जैसे गोल पत्थर था इसको यह थोड़ा काट के साइड में एक तरफ क्या बना दिया जाता था धार बना दी जाती थी और वही पत्थर अगर दोने तरफ धार बना दी जाती थी तो उसे चापिंग कहते थे ठीक है पूरा पाशार काल नेमन पूरा पाशार काल की अगिया है नृगों पूरा पाशार काल के ऊकरणों का तो राजस्थान के डिडवाना से, उत्तर परदेश के बेलन घाटी से, बेलन घाटी उत्तर परदेश के अंदर है, एक इस थान है, जहां से हमको निम्न पुरा पाशारकाल के को छुपकरण प्राप्त हुई हैं, अगला है, पाकिस्तान सोहन घाटी, पाकिस्तान के सोहन यहां से भी हमको निम्न पूरा पाशारकाल के को छुपकरण प्राप्त हुए है ठीक है अब है मध्य पूरा पाशारकाल क्या है मध्य पूरा पाशारकाल तो मध्य पूरा पाशारकाल को फलक संस्कृति कहा जाता है क्यों कहा जाता है क्यों कहा जाता है क्यों कि इस काल में मा कोटजाइट पत्थर के प्रयोग के साथ फिलिंट चट जस पर आज पत्थरों का प्रयोग सुरू कर दिया था इन पत्थरों का प्रयोग करके मानो जी निम्द बहुत सार उपकरड़ बनाता था यह पत्थर हैं से इकृटिस्वारण कैने इनके साथ प्रयोग करके मनोसी अपना ऐसे उपकरड़ बनाते थे खुरचनी बेतनी इन दीश् scrambled बनाने लगा था मध्यपूरा पाशारकाल के उसे प्राप्त उपकरण मध्यपूरा पाशारकाल में कहां कहां से उपकरण प्राप्त हुए हैं तो महाराष्ट्र के निवासा प्रवरा नदी की किनारे कई बार कोशन पूछा गया है कि सरवपर्था मानो कंकाल का कहा से प्राप्त हुआ गया था तो हथ नौरा से जो मध्य परदेश में इस्तित हैं यहां से मानो कंकाल प्राप्त किया था सबसे पहे हैं अब है उच्च पूरा पाशार काल क्या है उच्च पूरा पाशार काल इस काल को ब्लेड संसकृति कहा जाता है क्यों कि इस काल में मानो फलक के एक या दोनों तरफ ब्लेड की तरह बनाना सुरू कर दिया था इसलिए इस काल को हम लोग क्या कहते हैं ब्लेड संसकृति का नाम दिया गया था इस काल में भी उपकरड बनाने के लिए मानों कट्जाइट, फिलिंट, चट, जिस पर आदी पत्थरों का उपकरड बनाता था बहुत सा इन ही पत्थरों का उप्योग करके कई उपकरण बनाते थे जैसे खुर्चनी, तीछडी, बेधनी इन सब का प्रियोग से उजरा उपकरण बनाते थे ठीक है अगला है उच्पुरा पाशारकाल क्या है उच्पुरा पाशारकाल से प्राप्त उपकरण कहां कहां से प्राप्त हुई उच्पुरा पाशारकाल के उपकरण उतर परदेश की बेलन घाटी है वहां से हमको उच्पुरा पाशारकाल के कुछ उपकरण प्राप्त प्रणूल चित्तूर से एक इस्थान है वहां से हमको उच्छ पुरा पाशारकाल के कुछ उकरण प्राप्थ हुई है अब दिखते हैं कि कुछ इंपोर्टन्ट फैक्ट है ना पेपल में कई बार पूछे जाते हैं जैसे कि जो पुरा पाशारकाल के मानो था उसको जो है क्रसी का कोई ग्यान नहीं था जो पुरा पाशारकाल के मानो था उसको किरसी का किसी भी तरह का ग्यान नहीं था आ की खोज हो गई थी पुरा पाश नहीं था कि अपना वहां पर ही रहे उसका कोई स्थाई आवास नहीं होता था किसी बरतन का कोई प्रियोग का कोई साथ नहीं मिलता था और जो पुरा पशारकार का मनुष्य था उत्पादक नहीं करता था केवल संग्रहक था बड़े बड़े जानवों का सिकार करके भोजन के रूप में संग्रहकरता था खा लेता था और बचा खुचा जो हो बच जाता था उससे ले जाता था अगले दन के लिए रख लेता था इसलिए संग्रहक बोला गया इसे ठीक है अगर आपको ये वीडियो लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें आपकी डेली क्लास अप्लोड कर दी जाएगी कुछ प्रॉब्लम चलाइथी इस वज़े से वीडियो अप्लोड नहीं कर पा रहे थे अभी तर ठीक है तब तक के बाबाए और अपनी तयारी हो अच्छे से करिएगा और कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएगा ओके बाबाए